चुनाव प्रचार के आखिरी चरण में गुरुग्राम लोकसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी केंद्रियम मंत्री राओ इंद्रजीत सिंग ने पूरी ताकत छोंक दी है। बुधवार को शहर के बीएमजी मॉल के समीट स्थित न्यू बालाजी मार्कित पहुँचे तो राओ को सुनने के लिए जनसलाव उमर पड़ा। यहाँ पर धोल नगारों के साथ भव्य स्वागत किया गया। राओ ने कहा कि उन्हें कम वोटिंग का भए है क्योंकि गर्मी चरम पर है। राओ ने कहा कॉंग्रेस प्रत्याशी को महज लोग देखने आते हैं। लोग समझ चुके हैं वही महिंद्रगर विवानी वरोह तक लोगसभा सीथ पर राओ की मान को लेकर कहा कि पहले अपनी सीथ सुरक्षित करना चाहता था। जब आश्वस्थ हो गया तो महिंद्रगर विवानी वरोह तक लोगसभा सीथ पर प्रचार करने के लिए गया। वीरवार को महिंद्रगर में पीम मोदी भी आ रहे हैं। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि सुबल के समय ही अपना मतदान करे ताकि अधिक मतदान किया जा सके। न्यू बाला करता हूँ और हमारी स्थैनी समार पूरा राताव का समर्चन कर लिए और पूरी हमारी एंपार के 36 ब्रादरी की अब राताव को बाता दिलाती है कि 5-6 लाग मोटों से जीतेंगे राताव के हमारे पर बहुत बहुत धन्यवार तो इस बाद चुनाफ कुड़ा नंबा लोगों को रोजाना राजिती की बात सुनते सुनते लोग उट भी जाते हैं तो हमारे को सिर्फ इस चीज़ का वह है कि वोटिंग परसेटेज कहीं डाउन ना हो जाए तो सभी जगा मैं लोगों से यही कह रहा हूं कि दुपैर पहले ठंडे वक्त के अंदर अपनी वोट है जार पांच बार अलग लग मलकों से वो लोग सभा का वो भी जीत चुके हैं तो लोग देखने को तो आते ही हैं और दीरे दीरे पता है कि घर की मुर्गी बच्ची है पहले तो अपना हलका महफूज करना चाहता था मुझे नहीं पता था कि क्या होगा क्योंकि नया प्र मंतरी आ रहे हैं महंदरगड़ के अंदर फिर से फिर वहां महंदरगड़ भी जाओंगा